हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Jhansi Lucknow intercity एक्सप्रेस के बारे में, जिसका नंबर है, अगर हम झांसी से लखनऊ जाने की बात करें तो 11109 और अगर लखनऊ से झांसी आने की बात करें तो 1110। अगर इस ट्रेन की बात करें तो यह एक एक्सप्रेस ट्रेन है और यह ट्रेन नॉर्थ सेंट्रल रेलवे द्वारा ऑपरेट की जाती है, जो कि झांसी से लखनऊ के बीच चलती है। अगर हम इसके रूट की बात करें तो यह ट्रेन झांसी से लखनऊ के बीच डेली चलती है और इसके नौ स्टॉपेज हैं और यह जो डिस्टेंस कवर करती है वो दो सौ चौरानवे किलोमीटर कवर करती है। अगर इसके टाइमिंग की बात करें तो यह झांसी से सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट पर निकलती है और लखनऊ दोपहर बारह बजे पहुंचती है। और अगर लखनऊ से बात करें तो लखनऊ से यह ट्रेन शाम को चार बजकर चालीस मिनट पर निकलती है और झांसी रात दस बजकर पैंतीस मिनट पर पहुंचती है। अगर इसके कोचेज़ की बात करें तो इसमें आपको तीन एसी चेयर कार और सात सेकंड क्लास और दो जनरल क्लास और दो एसएलआर कोच मिलेंगे। इसमें आपको पेंट्री कार देखने को नहीं मिलेगा। अब अगर हम इसके सर्विस की बात करें तो यह अपनी दो सौ चौरानवे किलोमीटर की टोटल जर्नी मात्र पाँच घंटे पचपन मिनट में कवर करती है, जिसकी ऑपरेशनल स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर और maximum operational speed 110 kilometre per hour यानी कि 110 किलोमीटर प्रति घंटा है। अगर इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको इलेक्ट्रिक बै फोर लोकोमोटिव देखने को मिलेगा। इसकी आप दोनों तरफ से टाइमिंग और स्टॉपेज यहाँ पे आप साइड में देख सकते हैं। और अब हम इसके फेयर की बात करें तो इसका रिजर्व क्लास का, जो कि इसके सेकंड क्लास का फेयर है, वो मात्र एक सौ दस रुपये है। और अगर इसके एसी चेयर कार के फेयर की बात करें तो वो चार सौ पचासी रुपये यानी कि फोर एट्टी फाइव रुपये है। डायनामिक फेयर होने की वजह से आपका फेयर ऊपर नीचे हो सकता है, तो बुकिंग के समय देख लीजिए। तो गाइस, ये तो थी लखनऊ झांसी intercity ट्रेन के बारे में पूरी जानकारी। अगर आप ऐसी ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपको यहाँ पर ट्रेन की, हर ट्रेन की जानकारी मिलेगी।